Hello everyone, welcome to my channel all about biology and this is Jyoti Verma. और आज हम लोग यहाँ पर Brassica के flower का डिसेक्शन करने वाले हैं। Brassica जो कि फैमिली Brassicaceae या Family cruciferae का एक मेंबर है और Family cruciferae के बारे में हम लोग डिटेल में अपने पिछले वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। डिटेल्ड नोट्स के साथ हम लोगों ने उस वीडियो को देखा था और आज यहाँ पर हम लोग इस flower को डिसेक्ट करेंगे और इसके जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उनको आज हम जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, यहाँ पर बेंथम एंड हुकर सिस्टम के अकॉर्डिंग क्लासिफिकेशन हमने किया है और ये है class Dicotyledons, sub class Polypetalae, series Thalamiflorae, order Parietales, family Brassicaceae या Cruciferae, जीनस है Brassica and species is campestris. So अब आप यहाँ पर देख रहे हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स जो आपको देखने को मिलेंगे Brassica के डिसेक्शन के दौरान, जैसे कि lyrate leaves, raceme inflorescence, ebracteate flower, tetradynamous condition, false septum, parietal placentation and siliqua fruit. तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं Brassica के जिनको आज हम यहाँ पर देखेंगे इस वीडियो में। सो, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं लीफ की। लीफ का जो यहाँ पर अरेंजमेंट है वो अल्टरनेट अरेंजमेंट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर लीफ पहले इस साइड है, उसके बाद जब आप थोड़ा ऊपर जाएंगे तब आपको यहाँ पर अल्टरनेट मोड में यहाँ पर लीव्स लगी हुई देखने को मिलेंगी। सो, यहाँ पर जो लीव्स का अरेंजमेंट है वो अल्टरनेट अरेंजमेंट है। इसके साथ साथ यहाँ पर जो लीव्स हैं उनका जो शेप है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट शेप है लीफ का, जो कि है lyrate leaves. यहाँ पर लीफ का जो आपको शेप देखने को मिल रहा है ये है lyrate leaves, जिसमें कि एक टर्मिनल लोब होता है जो कि बहुत बड़ा होता है और इसके साथ साथ आपको छोटे छोटे लोब्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर है Brassica campestris का, जो कि है lyrate leaves, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट फीचर है। और इन लीव्स की अगर हम मार्जिन की बात करें तो आपको यहाँ पर सीरेट मार्जिन देखने को मिल रही है। वेनेशन पैटर्न की अगर हम बात करें तो आपको यहाँ पर unicostate reticulate venation pattern देखने को मिल रहा है। क्योंकि यूनिकोस्टेट इसलिए होता है क्योंकि आपको जब लीफ में एक सिंगल प्रोमिनेंट मिडरिब देखने को मिलती है तो उसे हम यूनिकोस्टेट वेनेशन के नाम से जानते हैं। और इसके साथ साथ ये जो मिडरिब है इससे जो when when निकल रही है छोटी छोटी वो इरेगुलरली डिवाइड हो जा रही है पूरी लीफ में, इसलिए यहाँ पर रेटिकुलेट वेनेशन पैटर्न मौजूद होता है। तो आपको यहाँ पर जो लीफ में इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर देखने को मिल रहे हैं वो है अल्टरनेट लीफ, इसके साथ लीफ का शेप जो कि lyrate है बहुत ही ज्यादा important feature, serrate margin, unicostate reticulate venation pattern आपको यहाँ पर लीव्स में देखने को मिल रहा है। इसके साथ साथ लीव्स को अगर आप टच करें तो इसमें स्लाइटली आपको हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स भी फील होंगे यहाँ पर लीव्स में अगर आप देखें तो। तो इस, ये लीव जो है ये हेरी भी है। सो inflorescence की अगर हम बात करें तो आपको यहाँ पर Raceme inflorescence देखने को मिलता है। Raceme inflorescence में क्या होता है, एक कॉमन एक्सिस पर फ्लावर्स अरेंज्ड होते हैं एक्रोपीटल मैनर में, जिसमें कि जो ओल्डर फ्लावर होते हैं वो आपको बेस की तरफ देखने को मिलेंगे, जबकि जो यंगेस्ट फ्लावर होंगे वो आपको टिप की तरफ देखने को मिलेंगे। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इस केस में ये जो फ्लावर्स हैं ये ओल्डर फ्लावर्स हैं और ये बेस पर मौजूद हैं, जबकि जब आप टिप की तरफ मूव करेंगे तब आपको छोटे छोटे फ्लावर्स यंगेस्ट फ्लावर्स देखने को मिलेंगे। सो इस कंडीशन को हम Raceme inflorescence के नाम से जानते हैं, जिसमें फ्लावर्स एक्रोपीटली अरेंज्ड होते हैं, यानी कि जो ओल्डर फ्लावर्स हैं वो बेस पर हैं और जो यंगेस्ट फ्लावर हैं वो टिप पर हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं Raceme inflorescence, जिसमें जो बेस है उस पर आपको फ्रूट देखने को मिल रहा है। बेस पर हमेशा ओल्डर फ्लावर प्रेजेंट होगा और ओल्डर फ्लावर है तो यहाँ पर ये फ्रूट के फॉर्म में कन्वर्ट भी हो चुका है, जबकि जो टिप है उस पर आपको यंगर फ्लावर देखने को मिल रहे हैं। तो ओल्डेस्ट फ्लावर जो सबसे ज्यादा पहले आया होगा, ओल्ड होगा, वो बेस पर होगा और जो नए नए फ्लावर्स होंगे वो टिप पर आपको देखने को मिलेंगे इस केस में, और इसी को हम Raceme inflorescence के नाम से जानते हैं। सो flower की अगर हम बात करें तो फ्लावर्स आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो फ्लावर है ये पेडिसिलेट है क्योंकि इसमें जो स्टॉक प्रेजेंट है जिसे हम पेडिसिल कहते हैं, तो ये फ्लावर जो है ये पेडिसिलेट है। इसके साथ साथ यहाँ पर कोई भी ब्रैक्स मौजूद नहीं है, इसलिए ये ebracteate flower होता है। और इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको कंप्लीट फ्लावर देखने को मिल रहा है क्योंकि इसमें सारे वर्ल्स प्रेजेंट होते हैं, कैलेक्स, करोला, एंड्रोशियम, गाइनोशियम। और ये जो फ्लावर है ये एक्टिनोमॉर्फिक होता है क्योंकि इसको जब आप डिवाइड करेंगे किसी भी प्लेन से तो ये इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है, तो ये एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर होता है। हाइपोगाइनस है और इसके साथ साथ ये टेट्रामेरस फ्लावर होता है क्योंकि इसमें जो सारे पार्ट्स होते हैं वो फोर के ग्रुप में प्रेजेंट होते हैं और येलो कलर का फ्लावर आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। सो ये बेसिकली है Brassica campestris का एक सिंगल फ्लावर जिसको आप यहाँ पर देख सकते हैं। बहुत ही ज्यादा छोटा फ्लावर है और इसको अगर आप ध्यान से देखें तो इसमें जो ग्रीन पोर्शन आपको बाहर की तरफ दिखाई दे रहा है वो कैलिक्स है और कैलिक्स में यहाँ पर आपको चार सेपल्स देखने को मिलते हैं। सो, यहाँ पर ये जो ग्रीन वाला पोर्शन आप देख रहे हैं ये सेपल है, तो कैलिक्स में आपको यहाँ पर चार सेपल्स देखने को मिलेंगे। चारों सेपल्स एक दूसरे से फ्री हैं, इसलिए आपको यहाँ पर पॉलीसेपलस कंडीशन देखने को मिलेगी। पॉलीसेपलस यानी कि sepals are free from each other. और यहाँ पर ये जो सेपल्स हैं इनका अरेंजमेंट टू प्लस टू के फॉर्म में है। ये फ्लावर बहुत ही ज्यादा छोटा है बट एक्चुअली ये जो सेपल्स होते हैं ये टू प्लस टू के फॉर्म में अरेंज होते हैं, यानी कि दो सेपल थोड़े से बाहर की ओर और दो सेपल थोड़े से अंदर की ओर अरेंज होते हैं यहाँ पर। तो ये बेसिकली है कैलिक्स जिसमें आपको पॉलीसेपलस कंडीशन देखने को मिलेगी और चार सेपल्स यहाँ पर मौजूद हैं।
करोला की अगर हम बात करें तो यहाँ पर चार पेटल्स मौजूद होती हैं और चारों पेटल्स एक दूसरे को क्रॉस शेप्ड स्ट्रक्चर के फॉर्म में अरेंज्ड होती हैं, इसलिए इस करोला का नाम Cruciform corolla है और यहाँ पर आपको वॉल्वेट एस्टिवेशन देखने को मिलेगा। करोला के कलर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको येलो पेटल्स देखने को मिल रहे हैं और इसी क्रॉस स्ट्रक्चर की वजह से ही इस करोला का नाम Cruciform corolla है। यहाँ पर सारे पेटल्स फ्री हैं, इसलिए यहाँ पर पॉलीपेटलस कंडीशन है, Cruciform corolla है और एस्टिवेशन यहाँ पर वॉल्वेट एस्टिवेशन मौजूद है। सो, अब हम बात करने वाले हैं एंड्रोइशियम की। एंड्रोइशियम यहाँ पर बेसिकली सिक्स स्टेमन्स मौजूद हैं एंड्रोइशियम में और जो सिक्स स्टेमन्स है उनमें आपको tetradynamous condition देखने को मिलेगी। बेसिकली यहाँ पर होता क्या है, ये जो सिक्स स्टेमन्स है इसमें से जो चार स्टेमन्स होते हैं जो कि सेंटर में मौजूद होते हैं उनकी लेंथ बड़ी होती है और जो साइड साइड में दो स्टेमन्स होते हैं उनकी लेंथ छोटी होती है और इसी कंडीशन को हम tetradynamous condition कहते हैं। सो, सबसे पहले हम इस फ्लावर के कैलेक्स, करोला और गाइनोशियम को रिमूव कर देते हैं, फिर हम आपको यहाँ पर tetradynamous condition को दिखाते हैं। सो, जब आप फ्लावर के सारे पार्ट्स रिमूव कर दोगे, जैसे कि कैलेक्स है, करोला है और गाइनोशियम है, तब आपको कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर दिखेगा। इसको भी आप हल्का सा प्रेस कर दोगे तो आप बहुत क्लियरली यहाँ पर tetradynamous condition देख पाओगे। सो, इस तरीके से आपको स्टेमन्स को हल्का सा प्रेस करना है। ऐसा करने से जो स्टेमन्स हैं वो सब एक प्लेन पर आ जाएंगे, फ्लैट हो जाएंगे, तो आप यहाँ पर tetradynamous condition को और अच्छे से देख पाएंगे। सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टेमन्स के केस में tetradynamous condition मौजूद है। सिक्स स्टेमन्स यहाँ पर प्रेजेंट है, जिसमें से जो चार स्टेमन्स हैं जो कि सेंटर में है वो लेंथ में बड़े हैं और जबकि जो साइड में आपको दो स्टेमन दिखाई दे रहे हैं वो लेंथ में छोटे हैं। इसी कंडीशन को हम लोग tetradynamous condition कहते हैं और ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अगर हम सिंगल स्टेमन की बात करें तो आप यहाँ पर देख रहे हैं ये एक सिंगल स्टेमन है, इसमें ऊपर की तरफ जो येलो स्ट्रक्चर है वो है एंथर। एंथर यहाँ पर डाईथीकस होते हैं क्योंकि यहाँ पर दो थीका मौजूद होते हैं, इसलिए यहाँ पर एंथर आपको डाईथीकस एंथर्स देखने को मिल रहे हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं गाइनोशियम की। गाइनोशियम आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये है गाइनोशियम जिसमें आपको बेस पर ओवरी देखने को मिल रही है, स्टाइल और स्टिग्मा यहाँ पर मौजूद है। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको बाइकार्पेलरी सिनकार्पस सुपीरियर ओवरी देखने को मिलेगी। बाइकार्पेलरी क्योंकि यहाँ पर जो ओवरी है उसमें दो कार्पल्स मौजूद होते हैं, सिनकार्पस क्योंकि वो जो दोनों कार्पल्स होते हैं वो आपस में फ्यूज्ड होते हैं और इसी को हम सिनकार्पस कंडीशन के नाम से जानते हैं। और ओवरी यहाँ पर सुपीरियर होती है क्योंकि जो सारे वर्ल्स होते हैं यानी कि जो कैलेक्स है, करोला है और एंड्रोशियम है, ये ओवरी के नीचे से अराइज करते हैं और ओवरी यहाँ पर सबसे हाई टॉप पोजीशन पे होती है, इसलिए यहाँ पर आपको सुपीरियर ओवरी देखने को मिलती है। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर जनरली यूनिलोकुलर सिचुएशन होनी चाहिए थी, लेकिन यहाँ पर बाईलोकुलर सिचुएशन आ जाती है, यानी कि दो लॉक्यूल्स आपको देखने को मिलते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक false septum का फॉर्मेशन हो जाता है जिसे कहा जाता है Replum. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर है ये फैमिली Brassicaceae का, जिसमें आपको Brassica campestris में भी ये Replum यानी कि false septum देखने को मिलता है, जिसकी वजह से यूनिलोकुलर कंडीशन के बजाय यहाँ पर आपको बाईलोकुलर कंडीशन देखने को मिलती है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर है जो कि है false septum, जिसे हम Replum के नाम से भी जानते हैं। और इसके साथ साथ आपको हर लॉक्यूल में बहुत सारे ओव्यूल्स देखने को मिलेंगे। और प्लेसेंटेशन की अगर हम बात करें तो आपको यहाँ पर पैराइटल प्लेसेंटेशन देखने को मिलेगा। स्टाइल यहाँ पर शॉर्ट होती है और स्टिग्मा आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। फ्रूट की अगर हम बात करें तो आपको यहाँ पर जो फ्रूट देखने को मिल रहा है उसका नाम है सिलिकुआ। सो, अब हम सारे कैरेक्टरिस्टिक्स को एक बार यहाँ पर समराइज कर लेते हैं और देख लेते हैं कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हमने आज Brassica के flower में देखे। सो, अब यहाँ पर हम Brassica campestris के सारे इंपॉर्टेंट फीचर्स को समराइज कर लेते हैं। सबसे पहले आपको इन्फ्लोरेसेंस में देखने को मिलेगी Raceme inflorescence, जिसमें कि हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि आपको टिप पर यंगेस्ट flower देखने को मिलेंगे और बेस, जैसे जैसे आप बेस की तरफ जाएंगे आपको ओल्डर flower देखने को मिलेंगे, यानी कि जो ओल्ड वाले flower होंगे वो आपको नीचे बेस की तरफ देखने को मिलेंगे, जबकि जो यंग वाले flower होंगे वो आपको टिप की तरफ देखने को मिलेंगे और इसी को हम Raceme inflorescence के नाम से जानते हैं। इसके अलावा आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर यहाँ पर देखने को मिलेगा जो कि है lyrate leaves. Lyrate leaves में जैसा कि हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि एक आपको एक बड़ा सा टर्मिनल लोब देखने को मिलेगा और छोटे-छोटे लोब्स इसके साथ आपको देखने को मिलेंगे। तो ये है lyrate leaves जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर है। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है Cruciform corolla, यानी कि आपको यहाँ पर जो पेटल्स देखने को मिल रहे हैं वो एक क्रॉस शेप्ड स्ट्रक्चर के फॉर्म में अरेंज्ड हैं और इसी को हम Cruciform corolla कहते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर है Brassica का। सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं Tetradynamous condition एंड्रोशियम के केस में, जिसमें आपको टू प्लस फोर अरेंजमेंट देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पर चार बड़े स्टेमन सेंटर में देखने को मिल रहे हैं और दो छोटे स्टेमन्स बाहर की तरफ देखने को मिल रहे हैं। इसी कंडीशन को हम Tetradynamous condition के नाम से जानते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें फ्रूट की, तो आपको यहाँ पर siliqua fruit देखने को मिल रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो बीच में पॉइंट है उसे हम कह रहे हैं Replum, तो ये है फ्रूट जिसे हम कहते हैं सिलिकुआ।
इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर फ्लोरल डायग्राम की, तो आपको यहाँ पर फ्लोरल डायग्राम में जैसा कि हमने कहा कि ये एक ebracteate flower है, ebracteate है यानी कि यहाँ पर ब्रैक्ट्स और ब्रैक्टियोल्स एब्सेंट है, तो आपको यहाँ पर फ्लोरल डायग्राम में कहीं पर भी ब्रैक्ट और ब्रैक्टियोल देखने को नहीं मिल रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये जो फ्लावर है ये एक्टिनोमॉर्फिक है, यानी कि आप इसको किसी भी प्लेन से कट करेंगे तो ये इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा, तो ये एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर होता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये हर्माफ्रोडाइट है, क्योंकि आपको यहाँ पर एंड्रोशियम और गाइनोशियम दोनों एक ही फ्लावर में देखने को मिलते हैं। सेपल्स की अगर हम बात करें तो आपको यहाँ पर टू प्लस टू का अरेंजमेंट देखने को मिल रहा है। यहाँ पर चार सेपल्स मौजूद हैं जो कि टू प्लस टू के फॉर्म में है, यानी कि दो सेपल्स आपको यहाँ पर बाहर की तरफ दिखाई दे रहे हैं ये दोनों, और इसके अलावा ये दोनों सेपल्स जो हैं ये दोनों अंदर की तरफ है, इनके जो मार्जिन्स हैं ये अंदर की तरफ है। तो आपको यहाँ पर टू प्लस टू अरेंजमेंट देखने को मिल रहा है सेपल्स के केस में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं यहाँ पर करोला की। करोला के केस में आपको यहाँ पर सी फोर है, यानी कि चार पेटल्स मौजूद हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं चार पेटल्स मौजूद हैं और ये चारों पेटल्स एक दूसरे से वॉल्वेट एस्टिवेशन के फॉर्म में हैं और चारों पेटल्स फ्री हैं, यानी कि आपको यहाँ पर पॉलीपेटलस सिचुएशन देखने को मिलेगी। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर एंड्रोशियम की, तो यहाँ पर आपको Tetradynamous condition देखने को मिलती है। स्टेमन्स के केस में टू प्लस फोर का अरेंजमेंट है, दो स्टेमन्स जो होते हैं जो छोटे वाले वो बाहर की तरफ हैं और जो चार स्टेमन्स हैं जो कि बड़े वाले हैं वो अंदर की तरफ आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो इसी को हम Tetradynamous condition के नाम से जानते हैं। और इसके साथ साथ आपको यहाँ पर कुछ डॉट भी दिखाई दे रहे हैं, ये डॉट रिप्रेजेंट करते हैं कुछ ग्लैंड्स को। यहाँ पर जो हमारे स्टेमन्स होते हैं उनके बेस पर कुछ ग्लैंड्स भी प्रेजेंट होते हैं, इसलिए यहाँ पर ये डॉट दिखाया गया है। सो गाइनोशियम की अगर हम बात करें तो आपको यहाँ पर बाइकार्पेलरी सिनकार्पस सुपीरियर ओवरी देखने को मिलती है, जिसमें कि आपको पेराइटल प्लेसेंटेशन देखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ओव्यूल्स हैं वो यहाँ पर मार्जिन से लगे हुए हैं, आपको यहाँ पर पेराइटल प्लेसेंटेशन देखने को मिलता है इस केस में। इसके अलावा आपको यहाँ पर बाइकार्पेलरी सिचुएशन देखने को मिलती है, क्योंकि यहाँ पर दो कार्पल्स प्रेजेंट होते हैं, एक ये और एक ये, दो कार्पल्स, दोनों कार्पल्स आपस में फ्यूज्ड हैं, इसलिए सिनकार्पस सिचुएशन है। बाइकार्पेलरी सिनकार्पस सुपीरियर इसलिए होता है क्योंकि ये जो ओवरी है ये सबसे टॉप पोजीशन पे होती है और जो बाकी के वर्ल्स होते हैं यानी कि जो सेपल है, पेटल है, वो सब नीचे से अराइज कर रहा होता है, इसलिए यहाँ पर ओवरी जो है वो सुपीरियर पोजीशन पर मौजूद होती है। तो यहाँ पर बाइकार्पेलरी सिनकार्पस सुपीरियर ओवरी आपको देखने को मिलती है और इसके साथ साथ आपको यहाँ पर बाईलॉक्यूलर सिचुएशन देखने को मिल रही है, यानी कि ये जो अंदर जो स्पेस है ये है लॉक्यूल। आपको यहाँ पर दो लॉक्यूल्स देखने को मिल रहे हैं, इसलिए यहाँ पर बाईलॉक्यूलर सिचुएशन है। और ये दो लॉक्यूल्स डेवलप क्यों हुए हैं? क्योंकि इन दोनों के बीच में एक Replum का फॉर्मेशन हो गया है। ये जो बीच में आप लाइन देख रहे हैं ये है Replum, नहीं तो ये जो लॉक्यूल होता वो यूनिलॉक्यूलर होता अगर ये Replum ना बना होता तो। तो इसी वजह से यहाँ पर यूनिलॉक्यूलर सिचुएशन की जगह आपको बाईलॉक्यूलर सिचुएशन देखने को मिलती है, क्योंकि यहाँ पर एक Replum प्रेजेंट है जिसकी वजह से यहाँ पर आपको दो लॉक्यूल्स देखने को मिल रहे हैं, एक ये वाला और एक ये वाला, इसलिए आपको यहाँ पर बाईलॉक्यूलर सिचुएशन देखने को मिलती है। और Replum जो कि यहाँ पर मौजूद है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर है Brassica का। प्लेसेंटेशन की अगर हम बात करें तो आपको यहाँ पर पैराइटल प्लेसेंटेशन देखने को मिल रहा है। ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं ये है ओव्यूल। ओव्यूल यहाँ पर कार्पल की वॉल से अटैच है और जिस स्ट्रक्चर से अटैच है उसे हम कहते हैं प्लेसेंटा। तो यहाँ पर जो प्लेसेंटा बना हुआ है ये कार्पल की मार्जिन्स के फ्यूज होने की वजह से बना हुआ है और इस टाइप के प्लेसेंटेशन को हम पैराइटल प्लेसेंटेशन कहते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने Brassica कैम्पेस्ट्रिस के सारे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स को यहाँ पर देख लिया है, चाहे वो Raceme inflorescence हो, चाहे वो Lyrate लीव्स हो, Cruciform corolla हो, Tetradynamous condition हो, Replum हो या फिर siliqua fruit हो। सो, यहाँ पर हमने Brassica के केस में सारे इंपॉर्टेंट फीचर्स, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देख लिया है। और आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को SCRIBE करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you so much.